अधिकारी अजीस सिंग ने बताया कि नीमराना के गिलोट निवासी अशोक यादव के बेटी की शादी डेराश शापुरा निवासी राम प्रताप के बेटे राकेश के साथ साल भर पहले तै हो थी राकेश आलमी में कलर्क है चार नवंबर को शादी होनी है इसकी बुद्धवार को लगनाई थी आरोपै की नाश्ते के बाद लड़के के ताउ और महिलाओं ने वधू पक्षवालों को बुलाया और कहा कि उन्हें 11 लाक रुपै नगत, 11 सोने के अंगूठी और 11 जोडी पाईजे देनी होगी परियादी ने बताए कि शादी तै करते समय उनकी कोई भी मांग नहीं थी अलगान लेने के तैयारी हूगी लगन लेने के तैयारी से पहले जो बच्ची का ताइसरा का बच्चा है उसने हमको ठाच पर बोलाय अग्यारे ने तो में आगर आगर आपके पास महारे आग में 5 लाक रुपा है हुए है वो तो ल्याओं उपर तो लगन लेकर आना नहीं आप लगन लेकर मताना आप जो पर पुलिस पर साथ समझे करने चाहते हो वो कुछ बाइक की नहीं पैसनों की बात होई है तो लो मैं तुछ की बजाएक एक मिन्ट में लेना जाता हूं तो उसके बच्चे के नाओ हमने बाइक निकड़वा ले और उसके नाओ करवा दिया तो वगर्टे विगरते और यह काम फैलो अच्छी सगाई का वी थी सगाई 2021 में कौन में अपना जमीदारा करता है कहीं से वरस्ता कर एंड टेम के उपर 550000 रुपे की लड़की का पिता क्या बढ़िका व्यार्मी में लड़की ये कर रखिए पूर्श कर रही है पढ़ रही है पूस्कर रही है और दो लड़की है उसके अब यहाँ आप कहा है इंगता है ये मेरा रामुतार ना हूँ, मैं लड़की का ताहूँ हूँ मेरा पास कंट्रोल रूम से सूचना है थी कि डेरा शापुरा में कोई एक लगन टीका के लिए पक्ष आया है, उनके और दूसरे वर्पक्ष के बीच में कोई विबाद हो गया, इस पर पतकाल पुलिस महा पहुची, महा पहुचने वाद में जानकरी कि तो एक दिलोट से एक शेआ के महां की जाली है, यह पख स्थाने पर पुबस ना का दियता है, अभी लिखित में रिपोर्ट प्राप्त की 지금 कि भी विबाद तो ना की हो आपको पर एंग्ड़ भाहे इसा की जैसे कि रिपोट दज करीं, किस दाराउं में के और उस वज़्वाध क्या करवा, उस और इनके द्वारा मांग की गई है तो देहिज प्रतीशेद दीन की दारा दीन को टचार के तहत और और जो भी इनके पर डिपोर्ट होगी उसमें जो भी दारा मनेगी उसके तहत इसके मुखनमर की तश्फ़े गई है श्रीक लड़की की कई और शादी हो गई है और हम उसके वैवाईक सुखी जीवन की काम ना करते है और आरोपियो को कड़ी से कड़ी सजा मिले उसके लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमंस करें